Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब हम स्पेसिफिक Person Ko Miss Kerte Hai ना, तो उसके साथ ना ये होता है। आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि जब हम अपने स्पेसिफिक Person को मैनिफेस्ट करते रहते हैं और हम एक तरह का प्रोसेस डन करते हैं ना, उस वक्त जब बीच-बीच में हमें अपने स्पेसिफिक पर्सन की याद आती है, जब हम अपने स्पेसिफिक पर्सन को बहुत ज़्यादा मिस करने लग जाते हैं ना, तो क्या होता है ना कि उसके बिहेवियर में कई तरह के चेंजेस आते हैं, जिसमें से सबसे पहला साइन ये है कि जब आप अपने स्पेसिफिक पर्सन को याद करते हो ना, तो वो इंसान उसी वक्त आपकी वाइब्स को, आपकी ऑरा को फील करता है। कई बार कुछ लोग ये सारी चीज़ों को समझ जाते हैं, उन्हें पता चल जाता है कि अचानक से उन्हें किसी इंसान की याद आई है, बट कुछ लोग इसे मानते नहीं हैं, तो वो लोगों के साथ ये सारी चीज़ें ना सबकॉन्शियसली होती है, मतलब कि उनके ड्रीम्स में आपका आना उन्हें दिखाई देता है। कई बार क्या होता है ना कि जो लोग मानते नहीं हैं कि उन्हें किसी की याद आ रही है, अचानक उनका बात करने का दिल कर रहा है किसी इंसान से, तो उन लोगों के साथ ये सेकंड वाली चीज़ होती है, मतलब उनके ड्रीम्स में आप उन्हें दिखाई देने लग जाते हो। जब हम किसी को याद करते हैं, स्पेशली उस केस में जब हम उस इंसान को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बहुत सारे मेडिटेशन फॉलो कर रहे हैं, बहुत सारे पॉजिटिव चीज़ों को डन कर रहे हैं ना, तो उस समय हमारी जो ऊर्जा होती है, हमारी जो वाइब्रेशन होती है ना, वो बहुत हाई होती है। और उस वक्त हम जिस भी इंसान को याद करते हैं ना दिल से, उसके पास वो एनर्जी तुरंत जाती है और उसे बताती है कि इस समय आपको ना याद किया जा रहा है। और दूसरा साइन, जब हम किसी को बहुत ज़्यादा मिस करते हैं ना और बहुत ज़्यादा पूरे दिन करते ही रह जाते हैं, जैसे कि दो तीन घंटे, चार पाँच घंटे हम बैठे हुए हैं, हमारा किसी काम में मन नहीं लग रहा, तो उस केस में क्या होता है ना कि हमारी जो पूरी ऊर्जा होती है ना, वो एक इंसान के तरफ ही जाते रहती है। और इस केस में ये होने लग जाता है कि आपकी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एनर्जी किसी इंसान के पास जाने की वजह से ना उसे अचानक से गुस्सा आने लग जाता है, उसके मूड में चेंजेस आने लग जाते हैं और वो इंसान आपको अपने आप से दूर करने लग जाता है। उसे लगता है कि आप बहुत ज़्यादा उसके ऊपर किसी तरह का प्रेशर डाल रहे हो, आप उस इंसान को मैनिफेस्ट कर रहे हो और उसके लिए प्रोसेस भी कर रहे हो, उसके लिए कई सारी टेक्निक भी कर रहे हो और उससे याद भी कर रहे हो। आप सोच के देखो कि आप उसके ऊपर इतनी सारी टेक्निक अप्लाई कर रहे हो और उसके बाद उसे मिस भी कर रहे हो, तो कितनी इंटेंस एनर्जी आप उस इंसान के पास भेज रहे हो। इसीलिए ना जब आप किसी स्पेसिफिक पर्सन को मैनिफेस्ट करते हो ना, तो आपसे सबसे पहले ये कहा जाता है कि आपको पूरे दिन अपने स्पेसिफिक पर्सन के बारे में नहीं सोचना है, ना ही उसे मिस करना है, ना ही पूरे दिन उसके ख्यालों में डूबे रहना है, क्योंकि ऐसा करने से ना वो इंसान आपकी तरफ बिल्कुल नहीं आएगा।
इनफैक्ट आपका प्रोसेस और ज़्यादा लंबा होता जाएगा। आप चाहते हो ना कि आपका स्पेसिफिक पर्सन आपकी लाइफ में आए, तो आपको उस इंसान के साथ साथ अपने ऊपर भी ध्यान देना है, अपने कामों में भी ध्यान लगाना है, क्योंकि ऐसे ना आपकी जो ऊर्जा है वो बैलेंस में रहती है। जितनी उस इंसान के पास जानी चाहिए उतनी ही जाती है और बाकी आपके कामों में सही जगह लगती जाती है। अगर आप एक चीज़ को पूरे दिन करते रहोगे ना तो उससे आपके प्रोसेस में कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। बट आप सही तरीके से सारी चीज़ों को डन करते रहोगे ना तो आपका प्रोसेस ना बहुत पावरफुली डन हो जाएगा। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.